जिसका हमें था इंतजार वो घड़ी आखिरकार आ गई जी हाँ, तो आप सोच रहेंगे कि मैंने ये वीडियो की शुरुआत ये ऐसी क्यू की है तो वीडियो जो है आज का थोड़ा खास होने वाला है एनिमी के बारे में होने वाला है जैसे के आपको पता है हम हमेशा से रिव्यू करते आ रहे हैं और देखते आ रहे हैं कि कौन सा आनिमी आपके लिए बहतर होगा क्या देखना चाहिए, क्या नहीं देखना चाहिए, किसमें फिलर्स ज्यादा होगा हम हमेशा उसके बारे में डिसकस करते हैं कि कौन सा अनिमी, किस माहोल और जॉन्रा के हिसाब से बहुत ही बहतर होगा जी तो आज का जो टॉपिक है इस वीडियो में यह हम बात करेंगे वन पीस के बारे में आपको लग रहा होगा कि हम बात करें वन पीस एपिसोड थाउजन के बारे में जो कुछ खास होने वाला था लोगों का डाउट ये भी था कि ये एपिसोड तो दिखा है इन्होंने लेकिन एपिसोड में कुछ खास नहीं था मतलब फाइट ही दिखाए गई है पुरानी यादे दिखाए गई है लूफी की सभी खिरदारों की कैसे क्रू आये थे मतलब चाहो जिंबे हो मंकी डी लूफी हो नामी हो जोरो हो सबका एक फ्लैश बैक भी दिखाया गया था और ये भी दिखाया गया कि कुछ तो खास होगा क्योंकि ये काईडों के साथ बैटल हो रहा है लेकिन एपिसोड में कुछ खास हुआ ने बदले में इन्हों ने हमें जो है वो एक धमा का दिया जो है वन पीस फिल्म रेड आने वाली है जो एक टीजर रिलीस किया इन्होंने मतलब 40 स इसमें देखोगे तो अब हुद्आ का इंव अगलमेट हूगा हमेशा साथ वीडियो में डिसकर थे के शान्क्स जो है वो कब आएंगे को टो आज के वीडियो में मुई इसकस खरी गा और ट्रैलर के बारे में बात करेंमें एक ट्रेलर जो शुरू होता मतलब इसके अंदर दिखायागा एक female character मतलब sketch लिखायागा और लिखायागा कि इसकी आवाज सुनी जाएगी या नहीं मतलब आजादी होगी या endless imprisonment endless imprisonment मतलब उम्र कहते हैं जैसे हम jail में कहते हैं और बाद में धीरे धीरे जो है वो teaser आगे बढ़ता है और one piece film red और तीन जो है पंजो के निशाना आते हैं और बाद में shanks का चहरा दिखाया जाता है जी हाँ और इस movie के बारे में बात करूँ original story और इसके general producer रहेंगे आईचिरो Oda और इसके डिरेक्टर जो है वो है गोरो तानिबूची जिनोंने Code Geass ललूश अब दे रिबेलियन भी डिरेक्ट किया था एक successful और super hit anime series Code Geass ललूश अब दे रिबेलियन यही डिरेक्ट करेंगे बन पीस का film red और original story रहेगी आईचिरो Oda जी की तरफ से बहुत ही excitement वाली बात होने वाले कि हमको मजा आने वाला है कि इसके अंदर exactly जो है वो मांजरा क्या होगा मतलब story क्या होगी कभी-कभी अब देखते हो कि one piece की जो films होती है वो solo films होती है वो connected होती ही नहीं story से चाहे one piece film Z हो strong world हो या तो फिर one piece film world भी हो क्योंकि villain भी नहीं होते है सब कुछ अलग होता है episode से कुछ connected नहीं होता लेकि इस बार हम उमीद कर सकते हैं कि अगर shanks interfere कर रहा है देखिए मैं उमीदे बढ़ाने तो नहीं चाहता लेकिन एक बोल सकता हूँ ये solo movie भी हो सकता है 50-50 chances है या तो फिर episode से related भी है क्योंकि बहुत बार अगर देखा जाए dragon ball भी कैसा है वो episode से कभी कभी related है ब्रॉली को भी दिखाया गया है अब इसके अंदर कैसा है ये जो है ये solo movie भी हो सकती है तो दोनों chances से episode से भी related होगा continued story होगी या फिर एक solo movie हो सकता है मतलब सबसे खुशी की बाद जो shanks को दिखाया है और रही बाद 31 episode 1000 की ओके 1000 में अभी क्या दिखाया गया fight sequences दिखाये गए पुरानी यादे ताजा की गई हर क्यूमेंट कैसा आता है उन्होंने क्या promise किया था और सभी fans को जो है ये इनोंने thank you भी कहा है इस episode के अंदर मतलब देखा जाए तो 1999 और 2021 मतलब 23 साल का सफर और episode 1000 और लोगों की खुशी और इसमें ये भी दिखाया गया है कि लूफी और जोरो को जो है वो काईडो के पास पॉचना होता लोग जो है मतलब episode का title की है a title ही है कि straw hats gathered तो इसके अंदर अभी ऐसा दिखाया गया है कि लूफी को ये मदद करेंगे कि काईडो तक ये पहुचे सब straw hats साथ में आ चुके हैं चौपर भी आ चुके है और जो है वो सभी samurais भी है वो भी वहाँ पर है तो आगे जो होगा वो धमागा में देखना है मजा आएगा तो teaser का वहाँ पर आप जाके देखेगा तीजर आपको बहुत मजा आएगा और आप कमेंट करके बताएंगे के मूवी के अंदर क्या हो सब्सक्राइगा क्योंकि बहुत वक्त बात शैंक्स का इंवल्मेंट के अंदर होने वाला है तो थैंक्यू वेरी मच हमारा वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शैर करें और कमेंट करें बताएं आपको वन पीस थाउजन एपिसोड आपको कैसा लगा और आप जो है इसके अंदर वन पीस फिल्म रेड का जो टीज है रेसके अंदर क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं वह आप हमें जो है कमेंट में करके बताएंगा कमेंट करिएगा जरूर बुलिएगा ने सो वन्सगें थेंक्यू वेरी मच्च आव गुल टेख कर दो कर दो कर दो है